दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि PowerPoint की मदद से हम 3D animation video कैसे बना सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आप जानना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं तो दोस्तों इस वीडियो पर लास्ट तक बने रहिए, देखते रहिए और सीखते रहिए। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। लेकिन दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, मेरा नाम है राजीव और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल Creator Classroom। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, जो चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ, ये चीज़ें दोस्तों अगर आप एम एस ऑफिस 2019 या एम एस ऑफिस 2021 या ऑफिस 365 अगर आप यूज कर रहे हैं तो उसी में दोस्तों ये सारी चीज़ें हो पाएगी। अगर दोस्तों आप 2007, 2010 या 2013 या 2016 एम एस PowerPoint यूज कर रहे हैं तो दोस्तों उसमें ये बनाना पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो दोस्तों अगर आपके लैपटॉप या पीसी में लेटेस्ट वाला एम एस ऑफिस इंस्टॉल है तो दोस्तों उसमें आप ये सारी चीज़ें कर पाएंगे। दोस्तों पिछले वीडियो में मैंने आपको सिखाया था कि आप कैसे एम एस ऑफिस 2021 को फ्री में कैसे आप लाइफ टाइम के लिए कैसे डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो दोस्तों उस वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों आप उस वीडियो को देख करके अपने लैपटॉप या पीसी में नया वाला यानी कि लेटेस्ट वाला एम एस ऑफिस इंस्टॉल कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों जो चीज़ें मैं आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ ये सारी चीज़ें दोस्तों आप आसानी से अपने लैपटॉप या पीसी में कर पाएंगे, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं कि PowerPoint की मदद से हम 3D animation video कैसे बना सकते हैं। ओके, तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने लैपटॉप या पीसी में M S PowerPoint application open कर लेना है। एम एस PowerPoint ओपन होने के बाद आपको लेआउट पे क्लिक करना है। लेआउट में जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ से ब्लैंक स्लाइड ले लेनी है, ठीक है। कुछ भी अगर हमें प्रेजेंट करना है, कोई भी चीज़ दिखाना है, एक तो जो चीज़ें हम दिखाना चाहते हैं, जिस चीज़ को हम समझाना चाहते हैं वो चीज़ें रहेगी, ठीक है। और दूसरे तरफ हमारा रहेगा टेक्स्ट, ठीक है। जो चीज़ें हम एक्सप्लेन करना चाहते हैं वो चीज़ें लिखा हुआ होना चाहिए। दो ही चीज़ें इसमें होगा। तो दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे उन दोनों चीज़ों को इंसर्ट करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले तो दोस्तों हमारा ये जो PPT है, हमारा जो स्लाइड है, इसका सबसे पहले बैकग्राउंड डिजाइन करना पड़ेगा। उसके लिए दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे बैकग्राउंड, ठीक है, फॉर्मेट बैकग्राउंड का ऑप्शन आ जाएगा, तो इसके ऊपर क्लिक करेंगे। और देन दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से चाहे तो सॉलिड कलर फिल कर सकते हैं, चाहे तो दोस्तों आप यहाँ से ग्रेडियंट फिल कर सकते हैं, या तो आप कोई इमेज इंसर्ट करना चाहें तो कोई इमेज इंसर्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों मैंने एक इमेज बना करके रखा है तो मैं उसी को यहाँ पे इंसर्ट करूँगा, ठीक है। तो यहाँ से दोस्तों मैं पिक्चर और टेक्सचर फिल ऑप्शन सेलेक्ट करूँगा और यहाँ से दोस्तों मैं इंसर्ट पे क्लिक करूँगा। देन दोस्तों मैं फ्रॉम ए फाइल यानी कि अपने लैपटॉप या पीसी के गैलरी में जाऊँगा और उसके बाद दोस्तों हमारा जो इमेज बना हुआ है जिस फोल्डर में है उस फोल्डर में मैं चला जाऊँगा, ठीक है।
तो दोस्तों ये रहा हमारा बैकग्राउंड थीम, ठीक है, जिसे मैंने पहले ही बना के रखा है, तो मैं इसी को सेलेक्ट करूँगा और यहाँ पे इंसर्ट कर दूँगा। तो इस तरह से दोस्तों सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है, अपने स्लाइड का बैकग्राउंड डिजाइन कर लेना है, ठीक है। तो इस तरह से हमारा बैकग्राउंड डिजाइन हो जाएगा। ये दोस्तों हमने पहले से बना के रखा था तो हमने यहाँ पे इंसर्ट कर दिया, तो ये हमारा दोस्तों बहुत ही जल्द जो है ये डिजाइन हो जाता है, ठीक है। देखिए दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपको अपने प्रेजेंटेशन को अट्रैक्टिव दिखाना है तो उसके लिए सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट चीज़ होता है वो यही होता है कि सबसे पहले आपको अच्छे से हेडर डिज़ाइन करना है और अच्छे से आपको अपने प्रेजेंटेशन का फूटर डिज़ाइन करना है, यानी कि नीचे वाली चीज़ें और ऊपर वाली चीज़ें आपको अच्छे से डिज़ाइन करना पड़ेगा। उसके बाद दोस्तों अब आपको क्या करना है, इसमें अपना कंटेंट ऐड करना है और इसमें आपको अपना इमेज या थ्री डी मॉडल या जो भी चीज़ें आप इंसर्ट करना चाहते हैं वो सारी चीज़ें अगर आप अच्छे से इंसर्ट कर देंगे और उसमें अगर आप अच्छा सा कलर यूज करेंगे, अच्छा सा फॉन्ट यूज करेंगे तो दोस्तों आपका प्रेजेंटेशन बहुत ही अट्रैक्टिव दिखने लग जाएगा, ठीक है। तो कैसे करते हैं ये जानते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे इस स्लाइड को दो पार्ट में डिवाइड कर देंगे, ठीक है। एक तरफ हमारा थ्री डी मॉडल रहेगा और दूसरे साइड जो है हमारा टेक्स्ट कंटेंट रहेगा, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से एक रेक्टेंगल शेप सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे एक रेक्टेंगल शेप ड्रॉ कर लेंगे कुछ इस तरह से। और देन दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे और एडिट पॉइंट में जाएंगे, ठीक है, एडिट पॉइंट्स। और देन दोस्तों यहाँ पे ये कुछ इस तरह से पॉइंट आ जाएगा, ठीक है। और देन दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, शिफ्ट को प्रेस करके इसे थोड़ा सा लेफ्ट साइड सरका देंगे, इसे थोड़ा सा तिरछा कर देंगे कुछ इस तरह से, ठीक है। अगर आप इसे और थोड़ा सा डिजाइन करना चाहते हैं तो ये जो आपको हैंडल दिख रहा है आप इसे पकड़ के इस तरफ इसे सरका सकते हैं, ठीक है। तो आप अपने हिसाब से इसे जैसा डिजाइन करना चाहें वैसा आप डिजाइन कर सकते हैं। तो इस तरह से ये हो जाएगा। और देन दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, इसका कलर थोड़ा सा चेंज कर देंगे। तो इसके ऊपर मैं क्लिक करूँगा, से फिल में जाऊँगा और यहाँ से दोस्तों मैं अपने पसंद का कलर इसमें फिल करवा दूंगा। तो यहाँ से दोस्तों मैं इसमें येलो कलर फिल करवा देता हूँ और यहाँ से मैं शेप आउटलाइन में जाऊँगा और देन मैं नो आउटलाइन कर दूंगा। तो इस तरह से दोस्तों हमारा जो है एक पार्ट डिजाइन हो जाएगा। और इस पार्ट में हम लोग क्या करेंगे, जो चीज़ें हम लोग एक्सप्लेन करना चाहते हैं, जो भी चीज़ें बताना चाहते हैं अपने ऑडियंस को, उस चीज़ के बारे में यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, टेक्स्ट कंटेंट लिखेंगे, ठीक है। तो यहाँ से मैं क्या करूँगा, एक text box लूँगा, ठीक है, और यहाँ पे मैं इस तरह से text box ऐड कर दूंगा और यहाँ पे मैं लिख दूंगा टाइटल, टाइटल या हेडलाइन, ठीक है। और देन दोस्तों कंट्रोल ए से ऑल सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से दोस्तों इसका फॉन्ट साइज 28 रखेंगे और यहाँ से दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, अपनी पसंद का फॉन्ट इसमें अप्लाई कर देंगे, ठीक है, और एंटर कर देंगे।
और देन दोस्तों आप यहाँ से इसे सेंटर कर सकते हैं। अगर आप इसे बोल्ड करना चाहें तो आप यहाँ से इसे बोल्ड भी कर सकते हैं। तो ये हो जाएगा दोस्तों हमारा टाइटल, ठीक है। अब इसके बारे में अगर हमें कोई चीज़ लिखना है, इसको डिटेल में समझाना है, एक्सप्लेन करना है, यहाँ पे कुछ बुलेट्स, कुछ बुलेट्स पॉइंट शो करानी है, तो दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से text box लेंगे और यहाँ पे दोस्तों हम लोग इस तरह से ड्रॉ कर लेंगे। और यहाँ पे दोस्तों आप जो भी चीज़ें लिखना चाहते हैं, जो भी चीज़ें आप एक्सप्लेन करना चाहते हैं, उसके बारे में दोस्तों आपको टेक्स्ट कंटेंट इसमें लिख देना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं कुछ भी लिख देता हूँ, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों आपको जो भी चीज़ें समझाना है, जो भी चीज़ें आपको लिखना है, इस तरह से आप इसमें लिख सकते हैं। और देन दोस्तों आप क्या करेंगे, इसमें अपने पसंद का फॉन्ट अप्लाई कर देंगे। और देन दोस्तों अगर आप इसे बुलेट्स पॉइंट के रूप में लिखना चाहते हैं, कुछ इस तरह से नंबर वगैरह देना चाहते हैं, तो इस तरह से आप दे सकते हैं। ओके, तो ये हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों अब आपको इसमें चाहिए कुछ विजुअल, कुछ इमेज वगैरह चाहिए, ठीक है। तो दोस्तों आप किस चीज़ को एक्सप्लेन करना चाहते हैं उसका इमेज आपको यहाँ पे लगा देनी है, ठीक है। तो ये कैसे लगाएंगे आइए जानते हैं। अभी जो चीज़ें दोस्तों मैंने आपको बताया है, ये सारी चीज़ें बहुत ही बेसिक सी चीज़ें हैं, बहुत ही नॉर्मल सी चीज़ें हैं, ये सारी चीज़ें आप आसानी से कर पाएंगे। लेकिन दोस्तों अब जो मैं चीज़ें बता रहा हूँ इसे आपको ध्यान से देखना है, आपको वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। और जो कॉन्सेप्ट मैं आपको समझा रहा हूँ, अगर आप इस कॉन्सेप्ट को समझ लेते हैं, अगर चीज़ों को आपको अच्छे से समझ में आ जाता है, तो दोस्तों आप बहुत ही अच्छे से बहुत ही अलग-अलग टाइप के जो है आप 3D animation video बना पाएंगे, ठीक है। तो दोस्तों इस कॉन्सेप्ट को समझना बहुत ही ज़रूरी है। तो दोस्तों कॉन्सेप्ट को आप बहुत ही अच्छे से समझिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, यहाँ पे 3D मॉडल इंसर्ट करूँगा। तो इसके लिए दोस्तों हमें क्या करना है, इंसर्ट टैब पे क्लिक करना है। इंसर्ट टैब पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा 3D मॉडल्स, और ये ऑप्शन दोस्तों लेटेस्ट वाला एम एस PowerPoint में ही होता है। अगर आप एम एस ऑफिस 2007 या 2010 या 2013 या 2016 यूज कर रहे हैं तो उसमें दोस्तों ये ऑप्शन आपको नहीं मिलेगा। लेकिन दोस्तों अगर आप एम एस ऑफिस 2019, 2021 या एम एस ऑफिस तीन सौ पैंसठ यूज कर रहे हैं तो उसमें दोस्तों आपको ये ऑप्शन मिल जाएगा। और देन दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करना है। और देन दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा स्टॉक 3D मॉडल्स, आपको इसके ऊपर क्लिक कर लेना है। जैसे दोस्तों आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का विंडो आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों आप जिस चीज़ को एक्सप्लेन करना चाहते हैं, जिस बारे में आप वीडियो बना रहे हैं, ठीक है, जिस चीज़ को आप एक्सप्लेन करना चाहते हैं उस चीज़ का दोस्तों आपको यहाँ पे थ्री मॉडल सर्च कर लेना है और उस चीज़ को दोस्तों आपको क्या करना है, उसमें इंसर्ट कर देना है। मान लीजिए दोस्तों, ठीक है, मान लीजिए दोस्तों कि मैं एक बायोलॉजी टीचर हूँ, मैं साइंस पढ़ाता हूँ और मुझे साइंस से रिगार्डिंग जो है चीज़ों को एक्सप्लेन करना है, उस चीज़ को उस चीज़ के बारे में अपने स्टूडेंट को पढ़ाना है, उसी के रिगार्डिंग मैं PPT बना रहा हूँ। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे ये वाला जो ऑप्शन है एनाटॉमी, ठीक है, इसके ऊपर मैं क्लिक करूँगा और जैसे दोस्तों आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, ठीक है। अगर आप कोई दूसरा टॉपिक पढ़ाना चाहते हैं, किसी और चीज़ के बारे में अगर आप थ्री मॉडल चाहते हैं तो दोस्तों आप क्या करेंगे, यहाँ से ऑल एनिमेटेड मॉडल्स के ऊपर क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे जितने भी चीज़ें दी गई है वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे दिख जाएगा, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ से ये जो हार्ट वाला है इसे मैं हार्ट वाला को यहाँ पे सेलेक्ट करके यहाँ पे इंसर्ट कर देता हूँ, ठीक है। और जैसे दोस्तों मैं इंसर्ट करूँगा तो ये डाउनलोड होगा और देन यहाँ पे इन, आ, उसके बाद ये इंसर्ट हो जाएगा, ठीक है। तो थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये यहाँ पे आ गया है। और उसके बाद दोस्तों मैं क्या करूँगा, इस चीज़ को सही जगह पे रख करके और इसका साइज़ थोड़ा सा बढ़ा दूंगा, ठीक है। जितना बड़ा रखना चाहते हैं, जिस तरह से आप रखना चाहते हैं इस तरह से आप इसे रख देंगे कुछ इस तरह से, ठीक है। अब यहाँ पे ये जो इमेज है ये क्या है इसके बारे में आपको यहाँ पे टाइटल लिख देना है और यहाँ पे आपको अपना बुलेट्स पॉइंट लिख देना है, यानी कि जो भी चीज़ें आपको इसके बारे में एक्सप्लेन करनी है वो सारी चीज़ें दोस्तों आपको यहाँ पे text box में लिख देनी है, ठीक है। पहला हो गया। उसके बाद दोस्तों आप क्या करेंगे, इस पर राइट क्लिक करेंगे और देन दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ से डुप्लीकेट स्लाइड ले लेनी है, ठीक है। तो यहाँ पे सेम इसी तरह का स्लाइड आ जाएगा। देन दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, ये जो हमारा इमेज है, ठीक है, ये जो हमारा थ्री डी मॉडल्स है, यहाँ पे देखिए एक जो है कुछ चक्री जैसा दिया गया है, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, इस चीज़ को जो है यहाँ से माउस को लेफ्ट प्रेस करते हुए इस तरह से इसको घुमा लेंगे, ठीक है। आप इसमें जैसा घुमाना चाहें, जैसा करना चाहें, आप इस तरह से चारों ओर से इसे घुमा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं कुछ इस तरह से घुमा लेता हूँ, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों मैं क्या करूँगा, यहाँ पे ये जो हमारा सेफ है इसको मैं क्या करूँगा, सेलेक्ट करूँगा, ठीक है। यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा, यहाँ पे मैं सेव के ऊपर क्लिक करूँगा। देन दोस्तों मैं क्या करूँगा, यहाँ से सेव फॉर्मेट में जाऊँगा। सेव फॉर्मेट में जाने के बाद यहाँ पे रोटेशन का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे मैं जाऊँगा और यहाँ से दोस्तों मैं क्या करूँगा, इसको इस तरफ यानी कि फ्लिप हॉरिजॉन्टल इस तरफ इसे मतलब रोटेट कर लूँगा, ठीक है। यानी कि अपोजिट साइड में इसे रोटेट कर लूँगा। और देन दोस्तों मैं क्या करूँगा, इस शेप को पकड़ूंगा, ठीक है, इस शेप को पकड़ूंगा और देन दोस्तों मैं क्या करूँगा, इसको इस तरफ रख लूँगा, ठीक है, कुछ इस तरह से, ठीक है। इस चीज़ को मैं इस तरफ लेकर के रख दूंगा और मैं ये जो इमेज है, ठीक है, इसे मैं इस तरफ कर दूंगा, ठीक है। और देन दोस्तों मैं क्या करूँगा, थोड़ा सा मैं इसे पहले नीचे रख लेता हूँ और मैं क्या करूँगा, ये जो हमारा टैक्स वाला हिस्सा है, यानी कि यहाँ पे जो भी चीज़ें लिखा हुआ है, इसे मैं क्या करूँगा, इस तरफ से शिफ्ट को प्रेस करते हुए इसे माउस से पकड़ के इस तरफ लेकर के आ जाऊंगा और ये जो हमारा इमेज है इसे मैं इस तरफ रख दूंगा। ठीक है, तो इस तरह से मैं इसे एक्सप्लेन कर सकता हूँ। ठीक है, इस स्लाइड में हमने क्या एक्सप्लेन किया कि ये क्या है और इस पार्ट में जो भी चीज़ें हैं, ठीक है, जो जो भी पार्ट है वो क्या है, उस चीज़ के बारे में आपको यहाँ पे एक्सप्लेन करना है। दूसरे में मान लीजिए कि ये जो आपका हार्ट है या जो भी चीज़ें हैं, मान लीजिए कि आपको इस पार्ट को एक्सप्लेन करना है, ठीक है, इस पार्ट को अगर आपको एक्सप्लेन करना है तो आप क्या करेंगे, यहाँ से ये जो आपको एक लाइन जैसा दिख रहा है, ठीक है, कुछ इस तरह का, आप इस चीज़ को आप सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे कुछ इस तरह की चीज़ें आप ड्रॉ कर सकते हैं। ये अलग-अलग तरह का ये बनेगा। ये जो येलो डॉट है इससे पकड़ के दोस्तों आप ऊपर नीचे नी-, दाएं बाएं जिधर लेकर के जाएंगे तो इसका ये शेप बदलता रहेगा। ठीक है, तो आप इस तरह से कर सकते हैं। या तो आप क्या करेंगे, यहाँ से एक लाइन शेप लेंगे, ठीक है, और देन दोस्तों आप क्या करेंगे, यहाँ से पहले थोड़ा सा ऊपर साइड थोड़ा सा ड्रॉ कर लेंगे कुछ इस तरह से। ठीक है, कुछ इस तरह से ड्रॉ कर लेंगे। शेप आउटलाइन में जाएंगे और यहाँ से विद में जाकर के इसकी विद को थोड़ा सा बढ़ा देंगे कुछ इस तरह से। और इसका दोस्तों आप जो भी कलर रखना चाहें आप इस तरह से इसका कलर चेंज कर सकते हैं। ठीक है, तो ये हो जाएगा। फिर हम लोग क्या करेंगे, कंट्रोल डी से इसका एक डुप्लीकेट बनाएंगे। ठीक है, कुछ इस तरह से ये हो जाएगा। और देन दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से, अ, माउस कर्सर को इस किनारे पे रखेंगे और थोड़ा सा इसे घुमा देंगे कुछ इस तरफ। ठीक है, और देन दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे इसे रख देंगे और फिर हम लोग क्या करेंगे, इस किनार को पकड़ के यहाँ पे इस तरह से बढ़ा देंगे। ठीक है, तो यहाँ पे कुछ इस तरह से ये लाइन बन जाएगा। ठीक है, और देन दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे एक जो है इस तरह का शेप ले लेंगे। ठीक है, आप एक रेक्टेंगल शेप ले लेंगे और यहाँ पे एक रेक्टेंगल शेप ड्रॉ कर देंगे कुछ इस तरह से। ठीक है, और उसके बाद दोस्तों इसमें आप जो भी कलर फिल करना चाहें वो कलर आप इसमें फिल कर देंगे कुछ इस तरह से। और देन आपको क्या करना है, शेप आउटलाइन में जा करके नो आउटलाइन कर देना है। ठीक है, और उसके बाद दोस्तों ये जो आपका ऑर्गन है, ये जो पार्ट ऑफ बॉडी है, इसका नाम दोस्तों आप यहाँ पे लिख देंगे। ठीक है, तो आप इस तरह से इस बॉडी पार्ट का नाम यहाँ पे लिख देंगे। और देन दोस्तों आप क्या करेंगे, होम टैब में जा कर के इसका जो भी कलर देना है यहाँ से आप इसका कलर चेंज कर लेंगे और इसमें दोस्तों आप अपने पसंद का फ़ॉन्ट अप्लाई कर देंगे कुछ इस तरह से। ठीक है, तो ये कुछ इस तरह से हो जाएगा। ओके, तो ये बॉडी पार्ट का नाम हमने यहाँ पे कर दिया। अब दोस्तों हमें क्या करना है, यहाँ पे ये जो लाइनें हैं इस पे क्लिक करेंगे और एनिमेशन में जाएंगे, इसमें दोस्तों वाइप एनिमेशन अप्लाई कर देंगे। अभी ये नीचे से ऊपर जाना चाहिए तो हम लोग इफेक्ट में जा करके अप कर देंगे। और देन दोस्तों ये जो हमारा लाइन है इसे मैं सेलेक्ट करूँगा और यहाँ से मैं इसमें वाइप एनिमेशन अप्लाई कर दूँगा। और ये कहाँ जाना चाहिए, ये लेफ्ट से राइट जाना चाहिए, तो मैं इफेक्ट में जाऊँगा और यहाँ से फ्रॉम लेफ्ट कर दूँगा, ठीक है। ये इधर से इधर जाएगा, ठीक है, इस तरह से कर दूँगा। और देन दोस्तों ये जो हमारा text box है या ये जो हमारा शेप है इसे मैं सेलेक्ट करूँगा और इसमें दोस्तों मैं क्या करूँगा, यहाँ से वाइप एनिमेशन अप्लाई कर दूँगा, ठीक है। और इसे मैं चाहता हूँ इधर से इधर जाए, यानी कि लेफ्ट से राइट जाए, तो यहाँ से मैं इफेक्ट में जाऊँगा, ठीक है। पहले मैं इसे सेलेक्ट कर लेता हूँ और फिर मैं इफेक्ट में जाऊँगा और यहाँ से मैं कर दूँगा फ्रॉम लेफ्ट, कुछ इस तरह से, ठीक है। अब यहाँ पे हमने तीन एनिमेशन लगाया है, पहला इस लाइन में लगाया है, दूसरा इस लाइन में लगाया है और तीसरा इस लाइन में लगाया है, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ से एनिमेशन पेन ओपन करूँगा और देन मैं क्या करूँगा, एक मिनट पहले मैं देख लेता हूँ। देखिए ये जो हमने लाइन दिया है इस पे मैं क्लिक करूँगा तो इसका एनिमेशन यहाँ पे बता रहा है कि ये वाला है, ठीक है। आप जैसे इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये हाईलाइट हो जाएगा कि इसका एनिमेशन कौन सा है। तो दोस्तों इसका जो पहला एनिमेशन है इसे मैं रखूँगा ऑन क्लिक, और बाकी जो हमारा ये वाला लाइन है और इसमें जो हमने एनिमेशन लगाया है इन दोनों में रखूँगा मैं विथ प्रीवियस, ठीक है। तो इस तरह से होगा, ओके। तो ये एक हो गया, दूसरा स्लाइड हमारा ये बन गया, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, इसी का एक डुप्लीकेट बनाएंगे। इस पर मैं राइट क्लिक करूंगा और यहाँ से मैं डुप्लीकेट स्लाइड ले लूँगा, ठीक है। अब दोस्तों इस ऑर्गन के बारे में हमें जो भी चीज़ें एक्सप्लेन करना था, जो भी चीज़ें बताना था वो हमने बता दिया। अब मैं दूसरे चीज़ों को एक्सप्लेन करना चाहता हूँ, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे तीसरे स्लाइड में आकर के ये जो आपको एक सर्कल जैसा दिख रहा है तो आप क्या करेंगे, इसे पकड़ के उस बॉडी के तरफ इसे घुमाएंगे, ठीक है। जैसे कि मुझे ये चीज़ें एक्सप्लेन करना है, ये जो दोनों पार्ट है ना, ये चीज़ें मुझे एक्सप्लेन करनी है कि यहाँ पे जो है ये वाला चीज़ें कनेक्ट रहता है या ये चीज़ें हैं, तो इस चीज़ को एक्सप्लेन करना है। तो मैं क्या करूँगा, इस चीज़ को पकड़ के यहाँ पे रख लूँगा, ठीक है, ताकि यहाँ पे ये ये वाला जो है बॉडी पार्ट यहाँ पे इंडिकेट करे और इस वाले बॉडी पार्ट का जो भी नाम है उस वो चीज़ें दोस्तों आपको यहाँ पे लिख देना है। आप देखिए यहाँ पे हमने यहाँ तक रखा है, आप चाहें तो इस स्लाइड में इसे थोड़ा सा छोटा भी कर सकते हैं कुछ इस तरह से, और इसे पकड़ के दोस्तों आप यहाँ पे रख लेंगे, ठीक है। तो अपने हिसाब से स्लाइड के साइज के हिसाब से, स्लाइड के हिसाब से ये सारी चीज़ें कर लेंगे। तीसरा ये हो गया। फिर दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, इस पर राइट क्लिक करेंगे, इसका डुप्लीकेट बनाएंगे और उसके बाद दोस्तों अब हम लोग क्या करते हैं, जैसे यहाँ पे देखिए कंटेंट राइट साइड है, इमेज लेफ्ट साइड है और इसमें भी सेम उसी तरह से है, लेकिन मैं चाहता हूँ अब जैसे यहाँ पे पहला स्लाइड में है, ठीक है, तो अब इसी तरह का मैं यहाँ पे इसमें चाहता हूँ, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, वापस से ये जो हमारा इमेज है इसे पकड़ के थोड़ा सा इस साइड लेकर के जाऊँगा और ये जो हमारा सेफ है, ठीक है, इसे मैं पकड़ूंगा और इसको मैं इस साइड लेकर के जाऊंगा। ये सेफ है तो सेफ पे क्लिक करूंगा और सेफ फॉर्मेट में जाऊंगा और यहाँ से रोटेशन वाले ऑप्शन में जा करके वापस से मैं फ्लिप हॉरिजेंटल कर दूंगा। तो ये इस तरह से रोटेट हो जाएगा, ठीक है। और फिर मैं इसे इस तरफ रख दूंगा कुछ इस तरह से, ठीक है, इस तरफ रख दूंगा। और उसके बाद दोस्तों मैं थोड़ा सा स्लाइड को जूम इन कर लेता हूँ और उसके बाद यहाँ पे जो भी टेक्स्ट लिखा हुआ है इसे मैं सेलेक्ट करूँगा और देन दोस्तों मैं क्या करूँगा, इसे पकड़ के इस तरफ रख दूंगा, ठीक है। पहले कैसे रखा हुआ था, ऐसे रखा हुआ था। सबसे पहले तो माउस से टेक्स्ट को सेलेक्ट करेंगे और देन शिफ्ट की को प्रेस करेंगे। कीबोर्ड पे जो शिफ्ट की है उसे लेफ्ट हैंड से प्रेस करेंगे और देन दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, माउस से इसे पकड़ के इस साइड रख देंगे, ठीक है। जहाँ पे रखना है वहाँ पे इसे रख देंगे, ठीक है। और देन दोस्तों ये जो हमारा शेप है, ये वाला जो भी चीज़ें हैं इसे मैं यहाँ पे इस तरह से सेलेक्ट करूँगा और देन दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, इसे पकड़ के इस तरफ रख देंगे, ठीक है। इसे आप जहाँ भी रखना चाहें आप इस तरह से रख सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद ये जो इमेज है आप इसे इस तरफ रख देंगे। अब आप चाहते हैं यहाँ पे कुछ और चीज़ें दिखाना चाहते हैं, चलिए मैं इसे इस तरफ दिखाना चाहता हूँ, ठीक है। थोड़ा सा और मैं घुमा लेता हूँ कुछ इस तरह से, ठीक है। और यहाँ पे ये जो ब्लू वाला जो पाइप है इसे मैं यहाँ पे दिखाना चाहता हूँ। इस चीज़ के बारे में मुझे यहाँ पे एक्सप्लेन करनी है। तो इस चीज़ की ये जो हमारा लाइनें हैं, ये जो शेप है, ये इस तरफ रहेगा और इसके बारे में यहाँ पे कंटेंट रहेगा, ठीक है। आप चाहें तो दोस्तों इसी तरह का एक और बना सकते हैं, यानी कि इसी को इस तरफ सेलेक्ट करेंगे, कंट्रोल डी से इसका डुप्लीकेट बना लेंगे और देन दोस्तों आप क्या करेंगे, यहाँ पे जो है दूसरा जो इसका पार्ट है कुछ भी, ठीक है, तो वहाँ पे इसे रख देंगे। चलिए मैं इसे इस तरफ कर लेता हूँ और ये जो हमारा पाइप है इसे मैं यहाँ पे एक मिनट, हाँ ये हो गया। अब ये जो लाइनें हैं मैं चाहता हूँ कि ये इस तरफ आ जाए, ठीक है, ऊपर रख दूंगा और इसको मैं थोड़ा सा नीचे कर दूंगा। यहाँ पे ये जो रेड कलर का कुछ, ये जो रेड रेड लाइन है यहाँ पे दिख रही है, इस चीज़ को मैं एक्सप्लेन करना चाहता हूँ यहाँ पर, तो मैं यहाँ पे इसे इंडिकेट कर दूंगा, ठीक है। और इसमें दोस्तों मैं क्या करूँगा, इस पे इस पे मैं क्लिक करूँगा, एनिमेशन में जाऊँगा और मैं चाहता हूँ कि ये जो है यहाँ से यहाँ आए, यानी कि ऊपर से नीचे आए और फिर ये इधर से इधर आए। तो ये आना चाहिए ऊपर से नीचे, यानी कि टॉप से नीचे, ठीक है। तो यहाँ से मैं फ्रॉम टॉप कर दूंगा तो ये इस तरह से आएगा और फिर ये इस तरह से चीज़ें ड्रॉ होगी। और यहाँ पे ऑन क्लिक है तो यहाँ से हम लोग कर सकते हैं आफ्टर प्रीवियस या विथ प्रीवियस भी आप कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से ये हमारा तीन चार स्लाइड बन गया। आप और भी चीज़ों को एक्सप्लेन करना चाहते हैं तो हम लोग क्या करेंगे, इस पर राइट क्लिक करेंगे और देन दोस्तों यहाँ से डुप्लीकेट स्लाइड ले लेंगे, ठीक है।
ठीक है, जैसे कि मुझे इस चीज़ को यहाँ पे एक्सप्लेन करना है तो यहाँ पे रख दूंगा और ये वाला जो है लाइन इसे पकड़ के यहाँ पे मैं रख दूंगा। और then दोस्तों मैं क्या करूँगा, इसकी साइज़ को यहाँ पे बढ़ा करके इसमें मैच करा दूंगा। ठीक है, तो इस तरह से आप चीज़ों को रख सकते हैं। ठीक है, तो इस तरह से इसमें ये थ्री डी मॉडल्स भी आ जाएगा। ठीक है, और इस तरह से ये सारी चीज़ें आ जाएगी। अच्छा, अगर आप इसमें कुछ और चीज़ें एक्सप्लेन करना चाहते हैं, जैसे कि यहाँ पे हमने एक ही जो है थ्री मॉडल्स इमेज लिया है, अगर आप यहाँ पे कुछ और चाहते हैं तो आप इसे यहाँ से हटा देंगे और चाहें तो दोस्तों आप इसके जगह पे इंसर्ट पे क्लिक करके और फिर सॉरी इंसर्ट पे क्लिक करके यहाँ से थ्री मॉडल्स में जाना है और यहाँ से स्टॉक थ्री डी मॉडल्स पे क्लिक करना है। और then दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे all three D models animation आ जाएगा। ठीक है, आपको इसके ऊपर क्लिक कर लेना है और then दोस्तों आप जिस चीज़ को एक्सप्लेन करना चाहते हैं उस इमेज को यहाँ पे इंसर्ट करवा सकते हैं। जैसे कि मुझे इस बार ये वाला इमेज चाहिए तो ये वाला मैं सेलेक्ट करूँगा और यहाँ पे मैं इंसर्ट कर दूँगा। ये इंसर्ट हो गया। ठीक है, ये इंसर्ट हो गया। अब मैं क्या करूँगा, इसे यहाँ पे रख दूँगा और उसके बाद मैं क्या करूँगा, इसे बढ़ा करके यहाँ पे रख दूँगा। ठीक है, और इस इमेज ये जो लाइनें हैं इसे थोड़ा सा मैं इस पर राइट क्लिक करके सेंड टू बैक कर लेता हूँ। ठीक है, फिर ये लाइन ऊपर आ जाएगा और देन आप इस लाइन को जहाँ भी रखना चाहें, ठीक है, वहाँ पे आप रख सकते हैं। तो इस तरह से दोस्तों आप चाहें तो इसमें दूसरा भी थ्री डी मॉडल्स इंसर्ट कर सकते हैं और फिर दोस्तों आप इसके जो है अलग-अलग पार्ट को एक्सप्लेन कर सकते हैं। ठीक है, बस आपको क्या करना है, इसका डुप्लीकेट लेना है और जैसे कि मैंने इस भाग को एक्सप्लेन कर दिया, अब मैं चाहता हूँ कि इसके पीछे की चीज़ों को एक्सप्लेन करना है तो मैं क्या करूँगा, इस तरफ से पकड़ के माउस से इस तरफ इसे रोटेट कर लूँगा। ठीक है, तो इस तरह से इसके पीछे का यहाँ पे चीज़ें दिख जाएगा और यहाँ पे मुझे मान लीजिए कि यहाँ पे इस पार्ट को एक्सप्लेन करना है। ठीक है, तो इस तरह से मैं कर सकता हूँ। ठीक है, तो आई होप कि ये सारी चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। ठीक है, अब आपको क्या करना है, स्लाइड बन जाने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना है, न्यू स्लाइड पे क्लिक करना है और यहाँ से एक ब्लैंक स्लाइड ऐड कर लेनी है और इस ब्लैंक स्लाइड को दोस्तों आप सबसे ऊपर रख देंगे। और देन दोस्तों इसका जो भी टॉपिक है या आपने अगर कोई थंबनेल बनाया है, ठीक है, अपने वीडियो के लिए अगर आपने कोई चीज़ें डिजाइन किया है तो आप चाहें तो उस चीज़ को यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हैं। उसके लिए आपको क्या करना है, इंसर्ट पे क्लिक करना है, पिक्चर पे क्लिक करना है और देन दोस्तों आप यहाँ पे स्टॉक इमेज में चाहें तो स्टॉक इमेज में जा कर के जैसे कि <clears throat> उसके बाद दोस्तों आप इसमें क्या करेंगे, कोई भी एक इमेज यहाँ पे सेलेक्ट करके इंसर्ट करवा देंगे। ठीक है, तो ये इस तरह से आ जाएगा। और देन दोस्तों आपको क्या करना है, पिक्चर फॉर्मेट में जाना है, क्रॉप में जाना है और यहाँ से एस्पेक्ट रेशियो में जा कर के सिक्सटीन रेशियो नाइन सेलेक्ट करेंगे और देन दोस्तों आप साइड में क्लिक कर देंगे तो ये जो है इस तरह से, ठीक है, तो इस तरह से ये हो जाएगा। देन दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, किसी एक स्लाइड के ऊपर क्लिक करेंगे। ठीक है, किसी भी एक स्लाइड के ऊपर क्लिक करेंगे, कंट्रोल ए से ऑल सेलेक्ट करेंगे और देन दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, ऊपर जाएंगे और उसके बाद कंट्रोल की को प्रेस करेंगे, ठीक है, कंट्रोल की को प्रेस करेंगे और देन दोस्तों ये जो हमारा फर्स्ट स्लाइड है यानी कि हमारा जो पहला स्लाइड है इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। तो इस तरह से क्या होगा कि बाकी सभी स्लाइड हमारा सेलेक्ट रहेगा और ये वाला सेलेक्ट नहीं रहेगा, क्योंकि दोस्तों अब हम इसमें जो ट्रांजैक्शन लगा रहे हैं तो हम चाहते हैं कि इन सभी में ट्रांजैक्शन लगाना है बट इसमें नहीं लगाना है। इसलिए दोस्तों हमने क्या किया कि बाकी सभी स्लाइड को सेलेक्ट रहने दिया है और इसको सेलेक्ट नहीं किया है, ठीक है, इस तरह से कर लेंगे। देन दोस्तों आपको ट्रांजैक्शन में जाना है। ट्रांजैक्शन में जाने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ से मॉर्फ ट्रांजैक्शन इसमें अप्लाई कर देना है, ठीक है, मॉर्फ ट्रांजैक्शन इसमें अप्लाई कर देना है। ओके, तो इस तरह से दोस्तों आपका हो जाएगा। अब दोस्तों आपको क्या करना है, नीचे में एक थैंक यू स्लाइड ऐड कर देनी है। तो यहाँ से मैं न्यू स्लाइड पे क्लिक करूँगा, यहाँ से मैं एक ब्लैंक स्लाइड ले लूँगा और यहाँ पे दोस्तों मैं क्या करूँगा, एक text box ले लूँगा और यहाँ पे मैं लिख दूँगा स्पेशल थैंक यू, ठीक है। कंट्रोल ए से ऑल सेलेक्ट करूँगा और यहाँ से मैं इसका फॉन्ट साइज सिक्स जीरो सिक्सटी करके एंटर कर देता हूँ और देन दोस्तों यहाँ से मैं अपनी पसंद का फॉन्ट अप्लाई करके एंटर कर दूँगा, ठीक है। और बड़ा रखना है तो आप और बड़ा कर सकते हैं, इसे मिडिल कर लेता हूँ और यहाँ से दोस्तों मैं फॉन्ट कलर थोड़ा सा चेंज कर लेता हूँ, तो इस तरह से हो जाएगा। यहाँ से मिडिल कर लेता हूँ और देन दोस्तों मैं क्या करूँगा, स्लाइड के ऊपर राइट क्लिक करूँगा, फॉर्मेट बैकग्राउंड में जाऊँगा और यहाँ से दोस्तों मैं इसका कलर थोड़ा सा चेंज कर लूँगा, ठीक है। तो ये थोड़ा अच्छा लगता है। और देन दोस्तों मैं क्या करता हूँ, थोड़ा सा इस स्लाइड को सेलेक्ट करता हूँ, कंट्रोल जी से, कंट्रोल सी से इसे कॉपी कर लेता हूँ और इस वाले स्लाइड में आकर के यहाँ पे मैं पेस्ट कर दूँगा, ठीक है। और देन दोस्तों मैं क्या करूँगा, पिक्चर फॉर्मेट में जाऊँगा, क्रॉप में जाऊँगा और यहाँ से दोस्तों मैं इसे क्रॉप कर लूँगा। और देन दोस्तों हमें क्या करना है, साइड में क्लिक कर देना। तो इस तरह से ये क्रॉप हो जाएगा और इसके बाद हम इसे कुछ इस तरह से रख देंगे, ठीक है। तो एक थैंक यू स्लाइड लास्ट में मेंशन कर देंगे, बाकी यहाँ पे और भी चीज़ें आपको लिखना है तो आप लिख सकते हैं। तो इस तरह से दोस्तों आपको क्या करना है, सबसे पहले अपने लैपटॉप या पीसी में PowerPoint presentation इस तरह से डिजाइन कर लेना है। PowerPoint presentation डिजाइन करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, इंसर्ट टैब पे क्लिक करना है और देन दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ से स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन कर लेनी है, ठीक है। इस तरह से आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों मैं क्या करूँगा, यहाँ से PPT में आऊँगा और देन दोस्तों मैं स्लाइड शो पे क्लिक करूँगा, ठीक है। और देन दोस्तों यहाँ से मैं रिकॉर्डिंग ऑन कर लूँगा कुछ इस तरह से। और देन दोस्तों मैं क्या करूँगा, यहाँ से फ्रॉम बिगनिंग पे क्लिक करके इस तरह से पढ़ाना स्टार्ट कर दूंगा, चीज़ों को एक्सप्लेन करना स्टार्ट कर दूंगा। तो अब मैं यहाँ पे कुछ इस तरह से चीज़ों को एक्सप्लेन करूँगा, ठीक है। यहाँ पे जो भी चीज़ें हैं, यहाँ पे अगर ये हार्ट है तो हार्ट के बारे में यहाँ पे जो भी चीज़ें लिखा हुआ है, जो भी बुलेट पॉइंट है, इसे हमें इस तरह से एक्सप्लेन करते जाना है, ठीक है। फिर दोस्तों हम लोग नेक्स्ट स्लाइड में जाएंगे, नेक्स्ट टॉपिक को, नेक्स्ट चीज़ को एक्सप्लेन करना है तो मैं एंटर की प्रेस करूँगा या स्पेस की जैसे मैं प्रेस करूँगा तो दोस्तों हमारा ये इस तरह से आ जाएगा, ठीक है। अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये चीज़ें जो है बिल्कुल बदल चुकी है, ठीक है।
अब यहाँ पे मैं इस तरह से एक्सप्लेन कर सकता हूँ कि अभी मैं जो है इस चीज़ के बारे में बता रहा हूँ और इसका नाम ये है, इसके बारे में यहाँ पे ये ये चीज़ें लिखा हुआ है, इस तरह से आप एक्सप्लेन करेंगे, ठीक है। चलिए इस चीज़ को हमने डिलीट कर दिया है। अच्छा, यहाँ पे देखिए दोस्तों एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा थोड़ा सा, ठीक है, टाइम दीजिएगा। यहाँ पे ये जो हमने बुलेट्स पॉइंट लिखा है, आप चाहते हैं कि इसमें एनिमेशन हो तो आप इसमें भी एनिमेशन लगा सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना है, ये जो text box है इसके ऊपर क्लिक करना है, एनिमेशन टैब के ऊपर क्लिक करना है और देन यहाँ पे आपको एनिमेशन पेन ओपन कर लेना है, ठीक है, ताकि दोस्तों हम लोग देख सकें कि ताकि इसमें जो भी एनिमेशन लगाएं वो चीज़ें हम यहाँ पे देख सकें, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से इसमें वाइप एनिमेशन इसमें अप्लाई कर देंगे, ठीक है। आप चाहें तो वाइप लगा सकते हैं, आप चाहें तो फेड एनिमेशन लगा सकते हैं। मान लीजिए कि हमने इसमें फेड एनिमेशन लगा दिया, ठीक है। आप चाहें तो यहाँ से फ्लाई इन एनिमेशन भी लगा सकते हैं, फ्लॉट इन भी लगा सकते हैं, जो आपको अच्छा लगे वो आप लगा सकते हैं, ठीक है। ये आपने लगा दिया। ये लगाने के बाद अब आपको क्या करना है, ये जो एनिमेशन अभी लगा हुआ है इसके ऊपर डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे जो है कुछ इस तरह का विंडो ओपन हो जाएगा, यानी कि ये जो है इफेक्ट विंडो है। और देन दोस्तों आप क्या करेंगे, यहाँ से ये जो आफ्टर एनिमेशन यानी कि एनिमेशन होने के बाद क्या होना चाहिए, तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मोर कलर में जाऊँगा, ठीक है, और यहाँ से मैं कस्टम में जाऊँगा और इसे मैं यहाँ पे कर दूँगा ग्रे कलर, ठीक है, और यहाँ से मैं ओके कर दूँगा। पहला ये हो गया, ठीक है। आफ्टर एनिमेशन में आपको मोर कलर में जा कर के यहाँ पे कलर कर देना है, कस्टम कलर में जा कर के इसे ग्रे कलर कर देना है, ठीक है, ये हो गया। उसके बाद आपको टेक्स्ट एनिमेशन में जाना है। टेक्स्ट एनिमेशन में जाने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ से by first level paragraph, by first level paragraph select कर लेना है और देन दोस्तों आपको ओके कर देना है। इससे क्या होगा कि ये कुछ इस तरह से आएगा, ठीक है। इससे क्या होगा कि प्रेजेंटेशन जो है और भी ज़्यादा अट्रैक्टिव दिखेगा और हम जिस चीज़ को फोकस करना चाहते हैं, जिस चीज़ को हम एक्सप्लेन कर रहे हैं, सिर्फ वही टेक्स्ट यहाँ पे दिखेगा और पहला वाला जो हमारा टेक्स्ट होगा वो हाईलाइट हो जाएगा, ठीक है। हाईलाइट नहीं हो जाएगा, सॉरी हाईलाइट नहीं हो जाएगा बल्कि वो हाइड हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब इसमें हमने एनिमेशन लगा दिया। अब सेम एनिमेशन दोस्तों हमें सभी text box में लगाना है, तो हम लोग क्या करेंगे, इस text box को सेलेक्ट करेंगे, ठीक है, इसके किनारे के ऊपर क्लिक करेंगे और देन दोस्तों यहाँ पे एनिमेशन पेंटर के ऊपर डबल क्लिक करेंगे, ठीक है, इसके ऊपर डबल क्लिक करेंगे और देन दोस्तों दूसरे स्लाइड में आएंगे और इसका जो text box है यहाँ पे आकर के यहाँ पे किनारे में क्लिक कर देंगे तो इसमें एनिमेशन लग जाएगा, ठीक है। फिर अगले स्लाइड में आएंगे और यहाँ से text box के ऊपर क्लिक कर देंगे। फिर अगले स्लाइड में आएंगे और इसमें भी दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, text box में एनिमेशन लगा देंगे, ठीक है। सेम एनिमेशन इस तरह से लगा देंगे, ठीक है। मतलब अगले स्लाइड में जाते जाएंगे और एनिमेशन पेंटर इसमें अप्लाई करते जाएंगे तो सेम एनिमेशन हमारा लग जाएगा, ठीक है। ये देखिए लग गया। तो इस तरह से कर देंगे और देन दोस्तों आपको क्या करना है, साइड में क्लिक कर देना है, ठीक है। चलिए तो दोस्तों अब जो बना है ना हमारा, ये बिल्कुल फाइनल और फिट जो है स्लाइड बना है। अब मैं इसे सेव कर लेता हूँ। अब मैं यहाँ पे आपको इसका जो है कंप्लीट डेमो देता हूँ, ठीक है।
अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये सारी चीज़ें हमने कर लिया, ठीक है। अब यहाँ से मैं PPT को एक्सप्लेन करना स्टार्ट करूँगा। पहले ये टाइटल आएगा कुछ इस तरह से। आज की क्लास में हम ये चीज़ें एक्सप्लेन करने वाले हैं, इस चीज़ के बारे में हम लोग सीखेंगे, ठीक है। इस तरह से आप करेंगे और फिर यहाँ पे ये पहला पॉइंट आएगा, ठीक है। यहाँ पे ये पहला टेक्स्ट आएगा, आप इसको एक्सप्लेन करेंगे। फिर दोस्तों आप स्पेस की या एंटर की प्रेस करेंगे तो पहला जो टेक्स्ट था, पहला जो टेक्स्ट था, जो भी चीज़ें पहले लिखा हुआ था वो चीज़ें थोड़ा सा हाइड हो जाएगा और दूसरा पॉइंट यहाँ पे अच्छे से विजुअल होगा ताकि ऑडियंस का फोकस इस पे रहे, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों इस चीज़ को हम लोग एक्सप्लेन करेंगे, ठीक है। और फिर दोस्तों हम लोग एंटर की प्रेस करेंगे तो फिर नेक्स्ट स्लाइड में आ जाएंगे और फिर यहाँ पे ये दूसरा पॉइंट आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे हमने जो भी टाइटल या हेडलाइन लिखा होगा वो यहाँ पे दिखता रहेगा। और फिर दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे चीज़ों को एक एक करके एक्सप्लेन करेंगे, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों आप जो है three D animation video PowerPoint की मदद से बना सकते हैं। देखिए ये कितना अच्छा लग रहा है, मतलब किस तरह से मैं चीज़ों को एक्सप्लेन कर पा रहा हूँ। तो दोस्तों अगर आप साइंस के टीचर हैं या साइंस के स्टूडेंट हैं तो दोस्तों आपके लिए ये वीडियो बहुत ही हेल्पफुल रहेगा, क्योंकि दोस्तों आपको जो है इस तरह का प्रेजेंटेशन बनाने की ज़रूरत पड़ सकता है। अगर आप पढ़ाते हैं तो दोस्तों आप इस तरह का प्रेजेंटेशन बना करके अपने स्टूडेंट को बहुत ही अच्छे से चीज़ों को एक्सप्लेन कर सकते हैं। अगर दोस्तों आप एक स्टूडेंट हैं, अगर आपको कॉलेज या स्कूल के लिए असाइनमेंट बनाना है, PPT presentation देनी है, तो दोस्तों आप इस तरह से जो है PowerPoint presentation बना सकते हैं। थ्री डी मॉडल इसमें इंसर्ट करेंगे और उसके अकॉर्डिंग दोस्तों आप यहाँ पे चीज़ों को ऐड करेंगे। और जिस तरह से दोस्तों मैंने आपको बताया है, सिखाया समझाया है, इस तरह से आप अपना PowerPoint presentation बना करके चीज़ों को एक्सप्लेन करेंगे। और इस तरह से दोस्तों आपका जो है ये three D animation PowerPoint presentation बन जाएगा, ठीक है। तो I hope दोस्तों कि आज की इस वीडियो में मैंने आपको जो भी चीज़ें बताया है, सिखाया है, समझाया है, आपको पसंद आया होगा। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो, ये ट्यूटोरियल पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, छोटे भाई का मनोबल बढ़ाएं। दोस्तों अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाएं, क्योंकि दोस्तों मैं आप सभी टीचर्स के लिए, आप सभी स्टूडेंट के लिए इस तरह का कंटेंट अपने चैनल पर अपलोड करता रहता हूँ। तो बस दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। तो मिलता हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट ट्यूटोरियल में। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।